राम राम, राधे राधे, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका अपने प्यारे YouTube channel ace of the race पाठशाला में, और मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त शशांक। आज हम कवर करने वाली है twenty fourth of June 2020 की सारी की सारी daily current affairs news. चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों चैनल को लाइक कर दो, शेयर कर दो और सब्सक्राइब भी कर दो। और पीडीएफ चाहिए इस वीडियो की तो आपको telegram channel पर अवेलेबल है, जाकर च-, telegram channel ज्वाइन कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और हमारी वन लाइनर सीरीज़ भी ज़रूर देखिए, facebook पेज को लाइक कीजिए। चलिए शुरू करते हैं फिर। तो पहली न्यूज़ निकल कर आती है आपकी United Nation Public Service Day को लेकर, जिसको सेलिब्रेट किया गया ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को। किस लिए सेलिब्रेट किया? To highlight the contribution of public services in the development process. Development process में जो आपकी पब्लिक सर्विसेज, जैसे कि आपकी UPSC और बाकी डॉक्टर हैं, टीचर हैं, लॉयर हैं, इन सब का जो कंट्रीब्यूशन होता है उसको एट्रीब्यूट या फिर उसको हाईलाइट करने के लिए। सेकंड रीजन है to value public service to the community. और हमारी जो कम्युनिटी है, जैसे कि हमारी जनता है, पब्लिक है, उसके लिए जो ये सर्विस इंपॉर्टेंस रखती है उसको हाईलाइट करने के लिए और वैल्यू करने के लिए इस डे को सेलिब्रेट किया जाता है। करवाता कौन है? यूनाइटेड नेशन। यूनाइटेड नेशन का फाउंडेशन डे आपका twenty fourth of October nineteen forty five. Headquarter है न्यूयॉर्क यूएसए और इसके प्रेसिडेंट है एंटोनियो गुटरेस जी। दिखाई थी ना आपको पिछली वीडियोस में एंटोनियो गुटरेस जी की फोटो, तो आप बैनर देख लीजिए twenty third of June United Nation Public Service Day का। याद रखना कब सेलिब्रेट किया जाता है? ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को। क्या? United Nation Public Service Day. दोस्तों रो वाइज तीन डे सेलिब्रेट किए गए हैं ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट डे आपका इंटरनेशनल विडोज डे। विडो कौन होती है? विडो एक विधवा स्त्री को बोलते हैं विडो, जिसके पति की हो चुकी होती है डेथ। अब इसको भी सेलिब्रेट किया गया है ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को। तो किस लिए मनाया जाता है? To draw attention to the voices and experiences of widow. अब एक पार्टनर जब, चाहे वो फीमेल हो या मेल हो, जब एक पार्टनर की डेथ हो जाती है तो वो बहुत ही दुखद होता है दूसरे व्यक्ति के लिए जो कि उसका पार्टनर है। अब क्या होता है, जैसे ही एक मेल पार्टनर की डेथ होती है तो जो एक्सपीरियंसेस एक विडो या फिर एक फीमेल को होते हैं as a single mother, as in the society, उसको सब कुछ टॉलरेट करना पड़ता है। वो सब शेयर करने के लिए इस डे को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट है to galvanise the unique support that they have. अब गैल्वनाइज का मतलब उसको ढक देना, कवर अप कर देना, क्या जो यूनिक सपोर्ट उनके पास है, ठीक है, या फिर उसको उभार कर लेके आना ऊपर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी इंटरनेशनल ओलंपिक डे को लेकर। तो वर्ल्ड ने सेलिब्रेट किया ओलंपिक डे कब? ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून को। Celebrated by creating the world's largest 24 hour digital first Olympic workout. तो एक वीडियो शूट होने वाली है, वो वीडियो लॉन्च की जाएगी और उसको देखकर आपको क्या करना है, घर पर ही वर्कआउट करना है। अब कोविड नाइन्टीन के चलते अब लोग गैदर नहीं हो सकते, तो कोई भी सेलिब्रेशन इंडो इन हाउस नहीं हो रहा है इस टाइम, ठीक है। तो Olympic channel is making a brand new home workout video, तो इस वीडियो को आप भी जरूर देखना, मेड बाय ओलंपिक एथलीट्स। और हमारी वीडियो को भी रोज देखा कीजिए। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। फाउंडेशन कब हुआ था? थर्टीन ऑफ जून 1894 को। इसके प्रेसिडेंट है आपके थॉमस बाच। हेडक्वार्टर है लॉजेन स्विट्जरलैंड। कहाँ पर है इसका headquarter? Lausanne Switzerland. UPSC point of view से इसका फाउंडेशन डे क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। और आपके बैंकिंग सेक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका हेडक्वार्टर लॉजेन स्विट्जरलैंड इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब फोटो में देख लीजिए, फोटो में दिख रहा है आपको कि ओलंपिक में कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ कराई जाती है, जैसे कि आर्चरी है, वेट लिफ्टिंग है और आपकी साइकिलिंग है, तो और जैवलिन थ्रो। तो ये सारी एक्टिविटीज़ या फिर ये सारे गेम्स कहाँ होते हैं आपके वर्ल्ड ओलंपिक डे के दिन सेलिब्रेशन में खेले जाते हैं। ठीक है दोस्तों, पसंद आ रहा है लाइक कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी लेकर आइए, उनको भी वीडियो का लिंक शेयर कीजिए। अब ये फोटो जो है UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो पूछ सकता है कि ओलंपिक्स में कौन सा स्पोर्ट्स इंक्लूडेड है, कौन सा नहीं है। तो सारे स्पोर्ट्स एक्सप्लोर कीजिए और अपनी नॉलेज को बढ़ाइए। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट न्यूज़ है एक अपॉइंटमेंट। अब आपके जो निराकर प्रधान जी हैं वो becomes new chief of P R M I A. तो P R M I A के न्यू चीफ कौन बन चुके हैं आपके? निराकर प्रधान जी। प्राइमा की फुल फॉर्म क्या है? Professional risk managers international association. Foundation है इसका 2002 के अंदर, professional risk manager international association. और इसका हेडक्वार्टर क्या है? विल्मिंगटन डेलावेयर यूएस। ठीक है, याद रखना कहाँ पर, विल्मिंगटन डेलावेयर यूएस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट ना, पूछ सकता है पी आर एम आई ए की फुल फॉर्म में से कोई भी एक वर्ड कि इस वर्ड की फुल फॉर्म क्या है, एम स्टैंड फॉर या फिर पी स्टैंड फॉर या फिर आर स्टैंड फॉर। दोस्तों बैंक का जो एग्जामिनर बहुत ही चालाक होता है, वो ऐसे ही पॉइंट्स लेके आता है जिनको बच्चे लीव कर देते हैं, छोड़ देते हैं कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है। बट दोस्तों एक भी पॉइंट आप छोड़ोगे नहीं, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, बिल्कुल कवर अप करते चलना है एक एक न्यूज़ को। अब फोटो देख लीजिए, फोटो किसके, ये आपके निराकर प्रधान जी हैं जिनकी ये फोटो है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी W W E world wrestling entertainment. अब बच्चों का बचपन का, खासकर लड़कों का शौक होता है डब्ल्यू डब्ल्यू ई, तो उनको तो ये न्यूज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, बट उनके लिए एक दुखद समाचार भी है। जो आपके डब्ल्यू डब्ल्यू ई के लेजेंड हैं, जिनको आप बोलते हो द अंडरटेकर, उन्होंने अपना अनाउंसमेंट, रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है, तो अब वो रेसलिंग नहीं करेंगे आगे से, ठीक है। तो उनका रियल नेम क्या है, अब कई बच्चों को तो पता ही नहीं होगा उनका रियल नेम है क्या, वो उनको अंडरटेकर के नाम से ही जानते हैं। तो उनका रियल नेम है मार्क कैलावे। क्या नाम है? मार्क कैलावे। तो अंडरटेकर का रियल नेम क्या है? मार्क कैलावे उनका रियल नेम है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई की फुल फॉर्म है वर्ल्ड रेसलिंग एंटरटेनमेंट। और इसके जो आपके प्रेसिडेंट है वो है विंस मैकमोहन। कौन है इसके प्रेसिडेंट? विंस मैकमोहन। इसका हेडक्वार्टर है आपका स्टैमफोर्ड यूएसए। कहाँ पर है इसका हेडक्वार्टर? इसका हेडक्वार्टर है आपका स्टैमफोर्ड यूएसए। और इसका फाउंडेशन डे है नाइनटीन्थ ऑफ फरवरी 1980। कब है? Nineteenth of February 1980। Exam point of view से उतनी मायने नहीं रखती है न्यूज़, बट फिर भी आपको सारे फैक्ट्स पता होने चाहिए फॉर the verse. कभी भी कुछ भी पूछ सकता है, तो कुछ भी छोड़ते हुए नहीं चलना है। आप फोटो देख लीजिए, जिन्होंने अंडरटेकर जी को नहीं देखा है वो देख लो अंडरटेकर कैसे दिखते हैं। और इनका असली नाम क्या था? मार्क कैलावे इनका रियल नेम है। चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, नेक्स्ट न्यूज निकल के आती है आपके बैंकिंग सेक्टर से। जो आपका येस बैंक है उसने पार्टनरशिप करी है किसके साथ? एक फिनटेक स्टार्टअप जिसका नाम है अफोर्ड प्लान। क्या नाम है उसका? अफोर्ड प्लान। पूछ लेगा येस बैंक ने किसके साथ पार्टनरशिप की है, तो अफोर्ड प्लान के साथ। दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, येस बैंक ने किसके साथ पार्टनरशिप की है? अफोर्ड प्लान के। और किस लिए की है ये भी याद रखना, टू लॉन्च स्वस्थ कार्ड। स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च किया है। क्या, कौन सा कार्ड? स्वास्थ्य कार्ड। दिमाग में बिठा लो कौन सा कार्ड? स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च किया। अफोर्ड प्लान क्या है? एक फिनटेक स्टार्टअप है। क्या है अफोर्ड प्लान? अफोर्ड प्लान है एक फिनटेक स्टार्टअप। अब स्वास्थ्य कार्ड क्या? को ब्रांडेड हेल्थ केयर कार्ड क्या है? को ब्रांडेड। को ब्रांडेड का मतलब होता है दोनों ही ब्रांड्स का इस पे, इस पे नाम होगा। क्या होगा? नाम होगा। येस बैंक का भी और अफोर्ड प्लान का भी, और दोनों ही इसको मैनेज करने वाले हैं। आपके यस, येस बैंक के फैक्ट्स देख लो। फाउंडेशन कब हुआ था? फाउंडेशन ईयर आप कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओ, ठीक है। हेडक्वार्टर है आपका मुंबई महाराष्ट्र। हेडक्वार्टर क्या है इसका? मुंबई महाराष्ट्र। आपके एमडी एंड सीईओ कौन है? प्रशांत कुमार जी। कौन है आपके MD and CEO? Prashant Kumar ji आपके एमडी एंड सीईओ है। किसके लिए? येस बैंक के लिए। किसके लिए? येस बैंक के लिए। और इसकी टैगलाइन, टैगलाइन क्या है? एक्सपीरियंस our expertise. Tagline क्या है इसकी? एक्सपीरियंस our expertise. याद हुई? याद करो जल्दी से। टैगलाइन क्या है इसकी? एक्सपीरियंस our expertise इसकी टैगलाइन है। तो येस बैंक ने किसके साथ पार्टनरशिप करी है? आपके फिनटेक स्टार्टअप अफोर्ड प्लान के साथ टू लॉन्च स्वास्थ्य कार्ड। अब आपको फोटो में कौन दिख रहे हैं? फोटो में दिख रहे हैं आपको MD and CEO of Yes Bank, जिनका नाम है प्रशांत कुमार। क्या नाम है इनका? प्रशांत कुमार।
चलो फाउंडेशन ईयर भी येस बैंक का बता देता हूँ, वरना कहोगे सर को फाउंडेशन ईयर पता ही नहीं है, नहीं लिखा तो। आपका ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर 2003 क्या है, फाउंडेशन ईयर है। किसके लिए? येस बैंक के लिए। इसकी फाउंडेशन डेट है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर 2003। चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज निकल के आती है आपकी यूको बैंक की तरफ से। अब यूको बैंक ने टाई अप करा है किसके साथ? फोर इंश्योरेंस कंपनीज। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट, कितनी company? Four companies. Four companies किसके साथ? फोर, ऐसे याद रख लेना। यूको बैंक में कितने? थ्री लेटर्स हैं पर प्लस वन इसने फोर कंट्री अपनी फोर इंश्योरेंस कंपनीज के साथ टाई अप किया है। अब कौन कौन सी है? फर्स्ट आपकी SBI life insurance company, दूसरी है the Oriental insurance company, third है आपका द रेलिगेयर इंश्योरेंस कंपनी और फोर्थ है आपका Star Health Allied insurance company. ये चारों है आपकी कंपनीज जिसके साथ इन्होंने क्या की है, एक टाई अप पार्टनरशिप अपनी करी है। चलिए यूको बैंक के स्टैटिक फैक्ट देखते हैं। हेडक्वार्टर इसका कोलकाता वेस्ट बंगाल। कहाँ है? कोलकाता वेस्ट बंगाल। और M D and C O S के अतुल कुमार गोयल जी। आपको जो फोटो में दिख रहे हैं ये आपके अतुल कुमार गोयल जी। चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट न्यूज आपके इंडिया को प्राइड, इंडिया के प्राइड को और भी ज़्यादा बढ़ा देती है, जो आपके अमार्त्या सेन है। उन्होंने क्या करा है? Wins peace prize of the German book trade. German book trade का पीस प्राइज गेन किया या फिर जीता है उन्होंने। तो अमार्त्या सेन क्या है? एक इकोनॉमिस्ट और फिलोसफर है। क्या है? एक इकोनॉमिस्ट और फिलोसफर। और किस लिए मिला इनको? For his pioneering work addressing issues of global justice. तो फर्स्ट इन्होंने उठाया ग्लोबल जस्टिस का इशू, सेकंड है social inequality in education and health care. अब हेल्थ केयर और एजुकेशन के फील्ड में तो बिल्कुल भी इनइक्वालिटी नहीं होनी चाहिए, सबको एक समान अधिकार मिलना चाहिए। और ग्लोबल जस्टिस की तरफ की किसी भी पर्सन के साथ ग्लोबली कोई भी इनजस्टिस ना हो। जो आपको फोटो दिख रही है ये आपके प्यारे अमार्त्या सेन, जिन्होंने आपके इंडिया के प्राइड को बढ़ा दिया है और क्या जीता है? Peace prize of the German book trade. तो चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज है आपकी इसरो की तरफ से। अब ये है क्या, इसरो क्या है दोस्तों? इसरो आपकी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, जिसने रिसीव करा है पेटेंट किसके लिए? For liquid cooling and heating garment. कौन से के लिए? Liquid cooling and heating garment. एक गारमेंट बनाया गया है किसके लिए? एस्ट्रोनॉट्स के लिए। इसका नाम क्या रखा गया है? एल सी एच जी। ये क्या है? एक प्रोटेक्टिव गारमेंट है फॉर ह्यूमन स्पेस फ्लाइट। जो ह्यूमंस कहाँ जाते हैं? स्पेस में जाते हैं अपने स्पेसशिप में बैठकर, उनके लिए इसको डेवलप किया गया है। अब इसके लिए पेटेंट मिल चुका है इसरो को। अब इसरो होल सोल रिस्पॉन्सिबल है इसको मैन्युफैक्चर करने के लिए। करता क्या है ये? Covers the torso as well as the limbs. Torso क्या है दोस्तों? फोटो में जो पार्ट दिख रहा है आपको बॉडी, आपकी बॉडी का, उसको बोलते हैं टॉर्सो। और लिम्स मतलब बाकी आपके हाथ और पैर, ठीक है, उनको बोलते हैं लिम्स। ये मत सोचना ये पैर अलग होते हैं, ये भी लिम्स होते हैं, और आपके शोल्डर के बाद जो हैंड का पार्ट होता है उसको भी क्या बोलते हैं, लिम्ब बोलते हैं, ठीक है। अब इसरो, इसरो के कुछ स्टैटिक फैक्ट देख लीजिए। फाउंडेशन डे क्या है, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1969। क्या है foundation day, fifteenth of August 1969। Headquarter आपका बेंगलुरु, हेडक्वार्टर क्या है इसका, बेंगलुरु। और आपका जो इसके डायरेक्टर है वो कौन है दोस्तों, आधे लोगों को नाम ही नहीं पता होता इनका पूरा, कि इनका पूरा नाम क्या है। के सिवान, के सिवान करते रहते हैं, इनका नाम है कैलाश वडिवु सिवान। क्या है, कैलाश वडिवु सिवान इनका पूरा नाम है। दोस्तों फैक्ट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट न्यूज निकल के आती है आपकी लिटरेचर के फील्ड से। जो आपके अमीश त्रिपाठी एक राइटर है, उन्होंने क्या किया, लॉन्च किया अपनी न्यू बुक, उसका नाम है लेजेंड ऑफ सुहेलदेव। दोस्तों पढ़ना जरूर, बहुत अच्छी बुक है लेजेंड ऑफ सुहेलदेव। ये स्टोरी है the king who saved India. India को इसने क्या किया था, सेव किया था। इसका पूरा टाइटल है legend of Suheldev the king who saved India. क्या है इसका पूरा title, legend of Suheldev the king who saved India. लिखी किसने, अमीश त्रिपाठी जी ने लिखी है। किसने लिखी है, अमीश त्रिपाठी जी। पब्लिश की गई है वेस्टलैंड पब्लिकेशन प्राइवेट लिमिटेड। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है इसका नाम और इसके ऑथर। तो कौन है, अमीश त्रिपाठी जी, और नाम है इसका legend of Suheldev the king who saved India. अब ये है किसके बारे में, ये एक इंडियन किंग है जिनका नाम है सुहेलदेव, जिन्होंने अपनी टेरिटरी को बचाया था एनिमीज से। तो ये बहुत अच्छी स्टोरी है, आपको जरूर पढ़नी चाहिए। चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज निकल के आती है आपकी बायोगैस के फील्ड से। हुआ क्या है, compressed biogas plant at Namakkal in Tamil Nadu and CBG fuel stations. अब तमिलनाडु में बहुत सारे फ्यूल स्टेशंस डेवलप या फिर स्टैब्लिश किए गए हैं। अब इसको इनॉग्रेट किसने किया, इनॉग्रेट किया आपके श्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने और आपके सीएम ऑफ तमिलनाडु के पलानी स्वामी जी ने। अब ये किस स्कीम के अंडर लॉन्च किए गए हैं, ये अंडर सतत प्रोग्राम लॉन्च किए गए हैं। सतत की फुल फॉर्म क्या है देख लीजिए। सतत की फुल फॉर्म है sustainable alternative towards affordable transportation. क्या है, sustainable alternative towards affordable transportation. दोस्तों याद रखना, पूछ लेगा फर्स्ट ए का मीनिंग क्या है, फर्स्ट ए की फुल फॉर्म क्या है, सेकंड ए की फुल फॉर्म क्या है, सेकंड या फिर फर्स्ट टी की फुल फॉर्म क्या है। दोस्तों बहुत चालाक होता है एग्जामिनर, आपको बच के रहना और सारी की सारी फुल फॉर्म्स या एब्रीविएशंस याद करके जानी है। अब ये स्कीम है किस लिए, scheme on compressed biogas. Biogas के लिए was launch on 1/10/2018, first of tenth यानी कि आपके अक्टूबर 2018 को ये स्कीम लॉन्च की गई थी, which envisages targeting production of 15 metric million ton. दोस्तों इतनी सारे क्या बायोगैस इनको डेवलप करनी है या फिर इनको बनानी है फ्रॉम कितने 5000 प्लांट्स, इतने प्लांट्स लगाने हैं कब तक, बाय 2023 तक। तो दोस्तों सतत प्रोग्राम कब तक इसकी टाइम लिमिट है, इसकी टाइम लिमिट है 2023। याद रखना कब तक है, 2023 के लिए। और किसके बारे में है ये? कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट्स के बारे में। कितने प्लांट लगाने? 5000 प्लांट्स लगाने हैं। दोस्तों ईयर पूछ लेता है कब तक, तो आपको याद रखना है 2023 तक। तो आपके जो धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, इनकी मिनिस्ट्री कौन सी है? पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस। साथ ही ये होल्ड करते हैं आपकी स्टील मिनिस्ट्री को भी। राज्यसभा एमपी आपके मध्य प्रदेश से। जो आपकी फोटो में दिख रहे हैं ये आपके के पलानी स्वामी जी, जो कि तमिलनाडु के क्या है, चीफ मिनिस्टर। चलिए नेक्स्ट दो, दोस्तों नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी एक वेब पोर्टल को लेकर। तो आपका Yukti 2.0, Yukti 2.0 platform launch किया गया for higher education institute in New Delhi. कहाँ पर लॉन्च किया गया? न्यू दिल्ली में लॉन्च करा है। और लॉन्च किसने करा है? लॉन्च करा है आपके श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी ने। अब युक्ति 2.0 है क्या? Yukti 2.0 is logical extension of earlier version of Yukti. इसका एक फर्स्ट पार्ट या फर्स्ट फेज भी लॉन्च किया गया था लास्ट ईयर, ठीक है, तो आप उसके बारे में भी पढ़ना क्या है वो। और ये है युक्ति 2.0, एक, एक इसका न्यू ईयर वर्जन लॉन्च किया गया, जैसे आपका मोदी और मोदी 2.0 जब उनका सेकंड टर्म स्टार्ट हुआ है। तो ये है किस लिए? एक वेब पोर्टल है to help youngster to convert their ideas into enterprise. जो उनके आइडियाज, अब दे, दोस्तों देखो इंडिया में ना इनोवेशन बहुत ज़्यादा कूट कूट के भरी हुई है। अब आप देखो कोई भी वीडियो उठा के देखोगे ना, उसमें जो भी आपको इक्विपमेंट या फिर कोई भी एक नई इन्वेंशन दिखेगी वो बहुत ही लो लेवल की होती है। जैसे उसमें पार्ट्स, उसकी फिनिशिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती। ये किस लिए होती है? ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि फंडिंग की बहुत कमी है इंडिया की रिसर्च के लिए। अब रिसर्च पे तो फोकस करते नहीं है, बट क्या कहते हैं, डिग्री लेके आओ, बस डिग्री लेके आओ, और कुछ काम बचा ही नहीं है हमारे एजुकेशन सिस्टम में। तो इसको हमें चेंज करना है, हमें क्या करना है, इनोवेशन को पुश करना है अपने फ्यूचर के लिए, ठीक है। तो अब आपकी युक्ति की फुल फॉर्म क्या है? युक्ति की फुल फॉर्म है young India combating Covid with knowledge technology and innovation. तो फुल फॉर्म को याद रखना क्या है, young India combating Covid with knowledge technology and innovation. K for knowledge, T for technology और आई फॉर इनोवेशन। पूछ लेगा युक्ति में के टी आई में से के की, टी की या फिर आई की फुल फॉर्म क्या है। आपके जो रमेश पोखरियाल निशंक जी हैं, इनके पास मिनिस्ट्री कौन सी है? ये एच आर डी मिनिस्टर है आपके, human resource and development minister. Constituency है इनकी हरिद्वार, यूके क्या, यूके आपका प्यारा उत्तराखंड यानी कि आपकी देवभूमि। तो चलिए देवभूमि का नाम आ ही गया तो विजुअल्स ना देखें, घूम करना है देवभूमि तो पाप लगेगा। तो आप देख लीजिए ये आपका प्यारा हरिद्वार। अब गंगा जी के दर्शन कीजिए और हाथ जोड़कर अपने एग्जाम के लिए विशेष लीजिए। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ कहाँ से निकल कर आती है? नेक्स्ट न्यूज़ निकल कर आती है आपकी एन आई पी आर की तरफ से।
दोस्तों सॉरी फॉर द ग्लिच. तो एन आई पी आर ने किया क्या है? ये एक इम्यूनि इम्यूनिटी बूस्टर हर्बल टी जो कि इसने लॉन्च करी है अपने मोहाली सेंटर से। क्या एक immunity booster, sorry for the glitch, immunity booster herbal tea, technical team disturb मत करो। इम्यूनिटी बूस्टर हर्बल टी, कौन सी tea? Immunity booster herbal tea launch करी है किसने? एन आई पी आर मोहाली ने, ठीक है। तो N I P E R की फुल फॉर्म क्या है? National institute of pharmaceutical education and research. क्या है? National institute of pharmaceutical education and research, इसकी फुल फॉर्म है किसकी? N I P E R की। अब ये हर्बल टी है क्या? इसको आप पिताजी या फिर माताजी कह सकते हो आपकी ग्रीन टी के लिए। तो ये उसका एक सब्स्टिट्यूट है। तो दोस्तों इसको अपनाएँ जरूर। और आपके बाबा रामदेव जी ने भी आज क्या किया है, एक क्या मेडिसिन लॉन्च करी है किसके लिए? कोविड नाइन्टीन के लिए। टिल अभी तक आपकी जो आयुष मिनिस्ट्री है उसने इसको अप्रूवल नहीं दिया है, कोई भी नॉलेज नहीं है। तो उन्होंने पतंजलि को रिटर्न में लिखा है कि क्या आपको इसकी सारी इंफॉर्मेशन, क्लिनिकल ट्रायल्स की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करानी है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी जो ये दवाई है जिसका नाम है कोरोनिल, ये बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो और इसको आयुष मिनिस्ट्री से भी परमिशन मिल जाए। तो आपकी जो हर्बल टी है is a combination of six locally available herbs. तो ये कौन कौन से हर्ब्स हैं आपके? फर्स्ट है आपका अश्वगंधा, सेकंड आपका गिलोय, थर्ड आपका मुलेठी, फोर्थ है आपकी तुलसी जी और फिफ्थ है ग्रीन टी। एक मिस है वो आप सर्च कीजिए कौन सा था, वो इस साइट पे भी अवेलेबल नहीं था। अब ये बेस्ड है किस पे? रसायन कंसेप्ट। आपका जो रसायन कंसेप्ट है किसमें? आयुर्वेदा में। दोस्तों केमिस्ट्री बहुत अच्छी तरह डिफाइन की गई है हमारे आयुर्वेदा में। जरूरी नहीं है आप डाल्टन ही पढ़ो, आप केमिस्ट्री पढ़ सकते हो हमारे आयुर्वेदा में भी जाकर। अब आपका जो एन आई पी ई आर है इसका हेडक्वार्टर है आपका मोहाली और ये वर्क करता है ministry of chemicals and fertiliser. अब दोस्तों कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ minister of chemicals and fertiliser कौन है। तो क्या डीवी डीवी करके कुछ है? डीवी क्या? डीवी घोड़ा। अब ये बीच में क्या आता है एस से, वो आप कमेंट सेक्शन में हमें लिखकर बताएँगे। देख लीजिए हर्बल टी दिखती कैसी है। आपको तो चाय के नाम पे काली पत्ती याद रहती है, बट वो काली पत्ती आपके लिए बहुत डेंजरस है दोस्तों, उसको छोड़ दीजिए और हर्बल टी की तरफ मूव कीजिए, इसको स्विच कीजिए, अपनी चाय की आदतों को बदलिए। जरूरी नहीं है काली पत्ती वाली काली चाय पीनी है, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं।
तो दोस्तों जो आपके प्यारे प्रधानमंत्री हैं आपके नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने ग्रीट किया है पीपल को किस पे? अशदी भी, जो कि आपका कच्छी न्यू ईयर। तो ये रन ऑफ कच्छ देख रहे हैं आप फोटो के अंदर, और कच्छ लोकेटेड कहाँ है? गुजरात में। जो आपका रन ऑफ कच्छ क्या है? एक सॉल्ट मार्श है, जो कि कहाँ लोकेटेड है? थार डेजर्ट के अंदर। और थार कौन से नंबर पे आता है? इन दी डेजर्ट सीरीज। तो बताना आपको वर्ल्ड में कहाँ स्टैंड करता है, इसका एरिया कितना है थार डेजर्ट का। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज निकल के आती है आपकी बी एच ई एल की तरफ से, आपकी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। अब rupees two thousand crore allocated by PM cares fund. आपका जो पीएम केयर्स फंड है दोस्तों, सब पूछ रहे थे पीएम केयर्स फंड बना तो लिया, पैसे भी ले लिए, कुछ काम नहीं हो रहा। तो अब जो हमारी मिनिस्ट्री है या फिर हमारी गवर्नमेंट है, अब वो सब कुछ पब्लिक करना स्टार्ट कर चुके हैं। तो अब फर्स्ट इसकी न्यूज़ निकल के आ रही है, 2000 करोड़ एलोकेटेड किए गए हैं कहाँ से? पीएम केयर्स फंड के लिए। और किस लिए? For supplying made in India. दोस्तों याद रखना मेड इन इंडिया, सब कुछ मेड इन इंडिया लेना आपने। Made in India ventilators to government run covid hospital. अब जो गवर्नमेंट कोविड हॉस्पिटल चला रही है उसमें वेंटिलेटर प्रोवाइड कराएगा कौन? पीएम केयर्स फंड, ठीक है। तो out of 50,000 ventilators 30,000 ventilators are being manufactured by BHEL। तो मेड इन इंडिया को सपोर्ट कीजिए, बीएचईएल को कॉन्ट्रैक्ट दिया गया और 50,000 में से 30,000 वेंटिलेटर कौन बना रहा है आपका? बीएचईएल मैन्युफैक्चर कर रहा है। चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज कहाँ से निकल के आती है? नेक्स्ट न्यूज निकल के आती है आपकी नारियल से। अब नारियल सोच के नारियल पानी याद आ गया होगा और नारियल खाना भी याद आ गया होगा, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है। अब जो आपकी गवर्नमेंट है उसने डिक्लेयर करा क्या? मिनिमम सपोर्ट प्राइस आपका एमएसपी फॉर किस लिए? फॉर मैच्योर डीहस्क्ड कोकोनट। क्या? मैच्योर डीहस्क्ड कोकोनट। आप किसी को पता ही नहीं होगा हस्क क्या होता है, तो बता देता हूँ। हस्क होता है उसका खोपरा बोलते हो जिसे, ओस के ऊपर के जो हेयर्स टाइप स्ट्रक्चर जो निकल के आता है उसको बोलते हैं हस्क। वो भी इंडस्ट्रीज में यूज होता है, बहुत जगह आपके गद्दे बनाने में बहुत बहुत जगह यूज होता है, कार्डबोर्ड बनाने में उसकी बहुत ज़्यादा यूटिलिटी है आपकी इंडस्ट्रीज के अंदर। तो आपका जो डी हस्क्ड कोकोनट है उसका जो प्राइस है वो कितना हाइक कर दिया गया, 5.02% हाइक कर दिया है। और ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आता है डिसीजन आपका? Agriculture and farmers welfare ministry, ठीक है। और आपके मिनिस्टर कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर जी इसके मिनिस्टर हैं। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है मुरैना, मध्य प्रदेश। अब आपको देखना है कि डी हस्क्ड कोकोनट कैसा दिखता है, तो आप फोटो में देख सकते हैं। इसके बाल उड़ा दिए, जैसे आपकी खोपड़ी दिखती है वैसा ही ये नारियल भी दिखता है, बट फर्क क्या है, आपकी खोपड़ी के अंदर दिमाग है और इसके अंदर क्या भरा हुआ है, पानी, भूसा नहीं है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट न्यूज देखते हैं।
फ्रेंड्स, ये जो नेक्स्ट न्यूज़ है इसका तो मैं पर्सनली कब से वेट करा था। अब क्या करना है, mention of country of origin, कहाँ पे एक प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर हुआ है उसको बोलते हैं कंट्री ऑफ ओरिजिन। कहाँ पर made mandatory on GEM, आपका government e market place to promote make in India and Atmanirbhar Bharat. अब मोदी जी ने एक स्लोगन दिया आपको नया आत्मनिर्भर भारत का, तो उसको बहुत ज़्यादा सफल बनाना है और अपनी इकॉनमी को बूस्ट करते चले जाना है, ठीक है। अब आपका GEM government e market place क्या होता है दोस्तों, आपने कोई प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करा और आपको उसको सेल करना है, तो आप क्या करोगे, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस पे जाकर अपना प्रो, प्रो, जो, जो भी प्रोडक्ट है या फिर कोई भी अदर चीज़ है उसको जाकर वहाँ पर लिस्ट कर दोगे और उसके आगे अब आपको मेंशन करना पड़ेगा कंट्री ऑफ ओरिजिन। जरूरी नहीं आप इंडिया से हो तभी कर सकते हो, आप कहीं से भी हो तो आप गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस पे अपना प्रोडक्ट लिस्ट करवा सकते हो और गवर्नमेंट के कॉन्ट्रैक्ट गेन कर सकते हो। अब जैसे ही पता लगेगा कंट्री ऑफ ओरिजिन का, तो जो आपके सारे स्टेट्स हैं या फिर कोई भी गवर्नमेंट एजेंसी है जो भी सामान खरीदेगी वो मेक इन इंडिया ही खरीदने वाली है आज के बाद। तो आपका कोई प्रोडक्ट है अच्छा सा और वो यूटिलाइज हो सकता है किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर, तो जाके उसको आज ही लिस्ट कीजिए। अब it is mandatory for sellers to enter the country of origin. अब क्या है, ये मैंडेटरी है while registering all new products on GM। जैसे ही आप जीएम पे जाके अपना प्रोडक्ट लिस्ट करना चाहोगे, एस्टेरिक्स, एस्टेरिक्स लिखा आएगा उसके ऊपर, आपको वहां पर जाकर अपना कंट्री ऑफ ओरिजिन बताना है। तो ministry of commerce and industry के मिनिस्टर कौन है आपके, पीयूष गोयल जी हैं। बहुत अच्छे डिसीजन लेते हैं, बहुत ही अच्छे मिनिस्टर है, तो नेक्स्ट टाइम भी इनको ही वोट कीजिए। कंस्टिट्यूएंसी आपकी राज्यसभा एमपी है ये गुजरात से। अब जीईएम के तीन फैक्टर्स क्या हैं, ये बहुत ही एफिशिएंट है, ट्रांसपेरेंट और इंक्लूसिव, मतलब सबको साथ लेकर चलने वाला। मैंने बताया ना, आप किसी भी कंट्री से या कोई भी प्रोडक्ट है वो आप इस पर लिस्ट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आती है आपकी एक ऑब्यूचरी। आपके जो मूवी प्रोड्यूसर जिनका नाम क्या है, स्टीव बिंग, वो अब गुजर चुके हैं, वो अब इस दुनिया में नहीं है। ये क्या थे, एक फिलैंथ्रोपिस्ट भी। अब फिलैंथ्रोपिस्ट होता कौन है? अब दोस्तों आपके पास पैसा है तो आप फिलैंथ्रोपिस्ट इजीली बन सकते हो। A person who seeks to promote the welfare of others, जो कि दूसरों का भला चाहते हैं, specially in the generous, generous donation of money to good cause. तो किसी भी अच्छे काम में दान दीजिए और फिलैंथ्रोपिस्ट बन जाइए, बहुत अच्छा काम है। आप अगर आपके पास पैसा है दोस्तों, उसको तिजोरी में रखे रखे कहाँ लेकर जाना है, तो दूसरों की भलाई में उस पैसे को यूटिलाइज कीजिए। अब इन्होंने फिल्म प्रोड्यूस करी तो, तो इनकी फेमस फिल्म थी Get Carter and Every Breath, ये इनकी सबसे फेमस फिल्म थी। और इन्होंने स्क्रीन प्ले लिखा था किसके लिए, मूवी कैंगरू जैक के लिए। अब कैंगरू कौन सी कंट्री का नेशनल एनिमल है, कुछ ऑस्कर की कंट्री है, वो आप कमेंट सेक्शन में बताओ कौन सी कंट्री है। अब आपको जो फोटो दिख रही है ना, ये है आपके प्रोड्यूसर स्टीव बिंग साहब। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ कहाँ से निकल के आती है। ये भी एक ऑब्यूचरी है और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा दुखदाई न्यूज़ है। क्या आपके जो मेजर जनरल जो कि रिटायर हो चुके हैं, जिनका नाम था लक्ष्मण सिंह लहल। क्या था? लक्ष्मण सिंह लहल। क्या नाम था इनका? लक्ष्मण सिंह लहल। पूछ लेगा कौन सी फील्ड से रिलेटेड थे, तो ये थे आपके सोल्जर, और ये क्या थे आपके? फ्रीडम फाइटर भी थे। One of its last surviving officers to have taken part in both, जिसने दोनों, दोस्तों याद रखना, दोनों वॉर्स में पार्ट लिया था। 1948 किसके साथ हुई थी आपकी? पाकिस्तान के साथ, और 71 हुई थी चाइना के साथ। इन दोनों वॉर्स में इन्होंने पार्ट लिया था। और कमीशन में थे कौन सी रेजिमेंट में? आपकी आर्टिलरी रेजिमेंट में, रेजिमेंट ऑफ आर्टिलरी। और कब हुए थे? 1943 में। और इनकी फोटो देख लीजिए और रखते हैं हम दो सेकंड का मौन रखा दोस्तों, तो आपको बहुत सारी विशेष मिलेंगी, आपका एग्जाम जल्दी क्लियर हो जाएगा। अब आगे देखते हैं, आगे की न्यूज़ है हमारे चैनल से रिलेटेड। आपको इसकी पीडीएफ चाहिए, सारी पीडीएफ चाहिए हमारी current affairs की, तो आपको हमारा telegram channel ज्वाइन करना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। facebook page लाइक करना है, सारी नोटिफिकेशंस के लिए लाइक कीजिए चैनल को, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब तो जरूर कीजिए। हमारे सब्सक्राइबर काउंट को इंक्रीज करते जाइए, जिससे कि हमें पता लगे हमारी ऑडियंस बढ़ रही है, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट लेकर आ सकें। टिल then दोस्तों, bye bye, take care and thanks for watching our important session of daily current affairs. Best of luck, goodbye.